नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। वही हुआ जिसका डर था। लगातार सरकार के तरफ से बयानबाजी हो रही थी। अभी ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर की बैठक हुई थी यूट्यूबर्स के साथ। अब वही लोग यूट्यूब पर खबरें दिखा पाएंगे आपको जो टीवी अखबार चलाते हैं, जो टीवी अखबार के मालिक हैं, मतलब जो सरकार के भोपू हैं। बाकी वो तमाम लोग जो खासकर जो S C, S T, O B C, minority, जो इस देश की रियल खबरें दिखा रहे हैं, उनके चैनल को बंद कर दिया जाएगा। The live TV एक ऐसा ही यूट्यूब चैनल था जिस पर माइनॉरिटी की खबरें दिखाई जाती थी, उनके चैनल को कम्युनिटी गाइडलाइंस के नाम पर हटा दिया गया है। दरअसल आपको तो पता ही है गूगल में भी जातिवादियों का अड्डा कैसे बन गया है। जब से सुंदर पिचाई उसके बॉस बने हैं, जातिवादियों का वो अड्डा है। भारत में जो लोग बैठे हुए हैं या जो लोग न्यूयॉर्क अमेरिका में बैठे हुए हैं, वो जातिवादी कनेक्शन से जुड़े हुए हैं। तो डॉक्टर अंबेडकर ने शायद इसीलिए कहा था कि जहां जहां ये सवर्ण हिंदू जाएंगे वहां वहां जातिवाद फैलाएंगे। तो गूगल भी अब जातिवादी सवर्ण के हाथ में है और वो जिसका चैनल चाहे उड़ा दे, चाहे भले ही सबसे ज़्यादा व्यूज़ क्यों ना देते हों। नेशनल दस्तक की बात करें तो 99.99% जो इनके दर्शक हैं वो चैनल के बातों से सहमत होते हैं। उसके बाद भी क्या भरोसा। मोहन भागवत ने कहा था कि socialmedia मत देखिए। दरअसल टीवी अखबार उनके कंट्रोल में है। अब टीवी अखबार वाले ही यूट्यूब पर आ गए हैं। अब यूट्यूब भी, यूट्यूब पर भी आप देखना चाहते हैं वहाँ देखिए। मतलब ये है कि S C, S T, O B C, minority के लोग ना तो टीवी चला सकते हैं ना अखबार चला सकते हैं, क्योंकि उनके पास बजट नहीं है। आप ट्विटर पर लिखेंगे तो ब्लॉक कर दिए जाएंगे, फेसबुक पर लिखेंगे तो भी ब्लॉक कर दिए जाएंगे, यूट्यूब पर चैनल चलाएंगे तो चैनल आपका उड़ा दिया जाएगा। तो सवाल है कि इसका सॉल्यूशन क्या है। सॉल्यूशन यही है कि अगर जिस तरह से the live TV को उड़ाया गया, अगर नेशनल दस्तक या तमाम किसी चैनल को उड़ाया जाता है तो इस देश का S C, S T, O B C, minority के लोग एक ही दिन में नए चैनल को 10 करोड़ 15 करोड़ लोग सब्सक्राइब कर ले। आप यकीन मानिए इनकी चूल्हे हिल जाएगी। एक तो सरकार ने यह मैंडेटरी कर दिया है कि जो भारत में socialmedia का हेड होगा वो कोई भारतीय होगा, और वो भारतीय कौन होगा आपको पता है। कौन लोग ट्विटर चला रहे हैं, कौन लोग फेसबुक चला रहे हैं भारत में, और कौन लोग यूट्यूब चला रहे हैं। तो ये भी एक बड़ा खतरा है, लेकिन आपको खतरा मोल लेना पड़ेगा, आपको बात करनी पड़ेगी। इनकम टैक्स ईडी से बच गए तो चैनल उड़ा दिया जाएगा। The live TV के साथ यही हुआ है और लगातार यही करने की कोशिश है। लेकिन मैं आपको भरोसा दिला रहा हूं कि जब तक मैं हूं आप तक अपनी बातें पहुंचाता रहूंगा। तो सोचिए, सबसे पहले और बड़ी खुशखबरी, गैस सिलेंडर कनेक्शन अब मात्र बाईस सौ रुपये में मिलेगा, अब तक चौदह सौ पचास रुपये में मिलता था। तो बजाइए ताली। कांग्रेस की क्या हालत है वो देखिए। दिल्ली पुलिस कांग्रेस के हेडक्वार्टर में घुस गई। कुछ तो पत्रकारों की भी ठुकाई हुई है जो कांग्रेस बीट कवर करते हैं, वो छोड़िए। आज तो दीपेंद्र हुड्डा जो जाट नेता है, सबसे कट्टर हिंदू, मैं बार बार कह रहा हूं कि इन्होंने जाटों को गोलियों से मारा, गुर्जरों को मारा, पटेलों को मारा है, सब वीडियो नहीं दिखा सकते हैं, तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं। आरक्षण के नाम पर ये सब हुआ है। और अब तो दीपेंद्र हुड्डा का घर घेर लिया, तो कोई नहीं बचेगा, समझिए, सबकी पिटाई होगी। और सोचिए किस तरह से लगातार दीपेंद्र हुड्डा के साथ जो हुआ है। लेकिन बेरोजगारी एक बड़ी खबर बनी हुई है। सोचिए वो छात्रों की तस्वीर है, वीडियो देख लीजिए एक सेकेंड का, जो नागपुर से पैदल दिल्ली आ रहे हैं। अब एक सरकार ने कहा है कि एक भर्ती होगी जिसमें सेना में चार साल तक ही जवान नौकरी कर पाएंगे। अब बताइए कि चार साल में, एक अभी हरियाणा का लड़का बता रहा था कि हमारी शादी ही होती है पच्चीस साल की उम्र में, इक्कीस साल में सेना में जाएंगे, पच्चीस साल की उम्र में रिटायर हो जाएंगे, तो शादी कैसे होगी हमारी? बेचारे को शादी की चिंता है। वैसे कांग्रेस के लिए सबसे ज़्यादा S C S T O B C के नेता जान जोखिम में डाल रहे हैं। उनके दोनों मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और थावरचंद गहलोत, दोनों, माफ़ कीजिएगा, माफ़ कीजिएगा, भूपेश बघेल और गहलोत जो राजस्थान के मुख्यमंत्री है, थावरचंद गहलोत गलती से निकल गया, वो bjp के पहले मंत्री थे, अब गवर्नर हैं। अशोक गहलोत और भूपेश बघेल, ये दोनों जो हैं वो जेल लगातार सड़कों पर हैं। और ये देखिए राजेश लिलोटिया और प्रदीप नरवाल भी सड़कों पर हैं। नुपुर के समर्थन में, नुपुर शर्मा के समर्थन में बिहार के आरा में एक बड़ी रैली हुई है, जहां फिर से उसी तरह के उपद्रवियों वाली भाषा का इस्तेमाल हुआ है, लेकिन उस पर कोई रोक नहीं लगाएगा। हम सिर्फ आपको स्क्रीनशॉट में फ़ोटो दिखा सकते हैं। और इसीलिए दिलीप मंडल लिखते हैं, the the if Hindu migrates to another origin regions on earth, Indian caste would become a world problem. Doctor Ambedkar ने यह कहा था कि भारत के सवर्ण हिंदू जहाँ जहाँ जाएंगे वहाँ वहाँ जाति की समस्या होगी। आपको पता है लंदन में, अमेरिका में, विदेशी देश में शेड्यूल कास्ट के छात्रों को गाली दी जाती है कि तुम यहाँ आ कैसे गए, ऐसा लगता है जैसे इनके बाप का देश है। और the live TV को, जिसका six point six six M eight subscriber था, उसको उड़ा दिया गया है। वहीं पूरे यूपी बिहार में जो भर्तियों का अग्निवीर के खिलाफ लोग गुस्से में हैं। सेना के जवानों को सोचिए, जवान कौन बनता है? इस देश के किसी धन्ना सेठ का बेटा सेना में जवान नहीं बनता है, वो सर जाके देश की सेवा नहीं करता है। वो S C S T O B C minority, शोषित वंचित समाज के किसान जातियों के बच्चे होते हैं। अब ये गूगल वाले को समझ में नहीं आएगा जाति, लेकिन सुंदर पिचाई को जाति बहुत समझ में आती है। तो इस देश में जो जाट है, गुर्जर है, पटेल है, मराठा है, यादव, अहीर, कुर्मी, कोई इन्हीं के बच्चे जो किसान जातियाँ हैं, शेड्यूल कास्ट के बच्चे, ओबीसी के बच्चे, माइनॉरिटी के बच्चे, ट्राइबल के बच्चे फौज की जाके नौकरी करते हैं। पचास साठ हज़ार अस्सी हज़ार तनख्वाह मिलती थी, एक सिक्योर भविष्य था, बहन की शादी करनी होती थी, घर बनाना होता था, बुजुर्ग माँ बाप की दवाई का खर्चा चलाना होता था, घर भी बनाना होता था। वो टपकती छतें आपने देखी नहीं है फिल्मों में, वो सब होता है, सच है इस देश का। अब उनको सिर्फ चार साल के लिए नौकरी मिलेगी।
अब चार साल में वो क्या खाएंगे, क्या कमाएंगे, लास्ट सैलरी उनकी चालीस हज़ार होगी। इसका एक अलग भी लोग कह रहे हैं, एक अलग भी खतरा, ओम थानवी ने कहा है कि कहीं ये कोशिश तो नहीं है कि चार साल के वहाँ ट्रेनिंग देने के बाद उनको आरएसएस में भर्ती कर लिया जाएगा। ये भी एक खतरा है। खैर छोड़िए, बिहार में लगातार बिहार यूपी के युवा जो हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं। सरकार ने, सरकार दबाव में तो है। modi जी कहाँ दो करोड़ नौकरी देने वाले थे, अब उन्होंने दस लाख नौकरी का वादा किया, वो भी डेढ़ साल में, मतलब 2024 तक। इसलिए लोग तंज कर रहे हैं, लग कह रहे हैं कि अब कॉलर पकड़ पकड़ के छात्रों को नौकरी जाएगी, दी जाएगी, और छात्र है वो प्रदर्शन कर रहे हैं। अब सोचिए, एक और फिल्म आ रही है ब्रह्मास्त्र। जब धर्म के नाम पर राजनीति हो रही है तो धर्म के नाम पर फिल्में भी चलाई जाए। अब दिलीप मंडल कहाँ पीछे रहने वाले हैं, उन्होंने लिख दिया पृथ्वीराज कपूर के बेटे राज के बेटे ऋषि के बेटे रणवीर और डायरेक्टर नाना भाई भट्ट के बेटे महेश की बेटी आलिया भट्ट की फिल्म है ब्रह्मास्त्र। देव मुखर्जी के बेटे आयान मुखर्जी डायरेक्टर हैं और यश जौहर के बेटे करण जौहर प्रोड्यूसर हैं। नेपोटिज्म, इसको जो नहीं देखेगा वो नर्क में जाएगा। तो सोचिए किस तरह से दो चार परिवार ने कब्जा कर रखा है मुंबई इंडस्ट्री पर और उसको दक्षिण भारत के S C S T O B C minority के लोग तोड़ रहे हैं। आ, ये हाँ, कारी शोएब हैं, बिहार के उभरते तेज तरार मुस्लिम युवक हैं, नेता हैं। आ, ये, ये एमएलसी बने हैं, इनकी, इनका शानदार स्वागत हुआ। ये भी तस्वीरें आज socialmedia पर वायरल है। और भूपेश बघेल ने एक ट्वीट किया, मुख्यमंत्री हैं, मैं अपने घर इनसे पूछकर जाऊंगा, मैं अपने कार्यालय इनसे पूछकर जाऊंगा, मैं नक्सल प्रदेश से आता हूं, मुझे जेड प्लस सुरक्षा है, मुझसे कह दिया जाता है कि सिर्फ एक सुरक्षाकर्मी लेकर जाएंगे, मुझे बीच सड़क पर एक घंटे तक रोक दिया जाता है, आखिर साजिश क्या है। सोचिए, ओबीसी कम्युनिटी से आते हैं भूपेश बघेल, उनके साथ ये हो रहा है। तेजस्वी यादव का ट्वीट है, अगर देश के सबसे बड़े नियोक्ताओं भारतीय रेलवे एवं सेना में भी नौकरियां ठेके एवं सिविल सेवा में लेटरल एंट्री के नाम पर दी जाने लगेगी तो युवा क्या करेंगे? क्या युवा पढ़ाई और चार वर्षों की संविदा नौकरी भविष्य में bjp के पूंजीपति मित्रों के लिए व्यवसायिक ठिकानों की रखवाली के लिए करेंगे? उनको कह रहे हैं कि अंबानी अडानी के यहाँ आपको गार्ड बना दिया जाएगा। तो भैया तेजस्वी जी सड़क पर उतर जाइए, डेमोक्रेसी में कहाँ कोई रोक रहा है, युवा लोग सड़क पर उतर रहे हैं। जिस दिन इस देश में मैं कह रहा हूँ हेमंत सोरेन, शिबू सोरेन, तेजस्वी यादव, akhileshyadav, स्टालिन जैसे नेता सड़कों पर उतर गए, आप यकीन मानिए कांग्रेस से तो bjp निपट लेगी, लेकिन बहुजनों से bjp नहीं निपट पाएगी। मैं फिर कह रहा हूं, जितनी bjp और कांग्रेस की हैसियत है ना, उससे दस गुना ज्यादा कार्यकर्ता तो सपा के पास है, बसपा के पास है, आरएलडी के पास है, आरजेडी के पास है, डीएमके के पास है, सोचिए, जेएमएम के पास है। राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि कांग्रेस और bjp पैसों वालों की पार्टी है, बहुत ज़्यादा पैसे वाली पार्टी है, लेकिन वो समर्थक वाली पार्टी नहीं है। समर्थकों वाली party S C S T OBC minority की लीडरशिप वाली जो पार्टियां हैं, वो पार्टी जन समर्थन सबसे ज़्यादा संख्या, आप सोचिए सपा का कितना जन समर्थक है, कम से कम बीस, दस करोड़ पंद्रह करोड़ उसके अपने समर्थक हैं, बसपा के भी दस से बीस करोड़ समर्थक हैं, जेएमएम के भी पंद्रह करोड़ समर्थक हैं, आरएलडी की, आरएलडी खाली जाटलैंड भी जोड़ ले तो कम से कम पाँच करोड़ समर्थक हैं, डीएमके के सोचिए कितने समर्थक हैं। तो ये नेता जिस दिन सड़क पर उतर गए उस दिन bjp मैनेज नहीं कर पाएगी, ना कांग्रेस। और कांग्रेस के हेडक्वार्टर में दिल्ली में घुस गई है पुलिस। ये सब कांग्रेस का दिखाया रास्ता है जिस पर bjp चल रही है। कांग्रेस के समय में भी सीबीआई जो थी वो तोता थी, बस थोड़ा सा डेमोक्रेसी का एक झीनी झीनी झीना झीना पर्दा था, थोड़ा लोक लाज था, वो अब ख़त्म हो गया है। और जो कांग्रेस छुप छुप के करती थी वो bjp खुलेआम कर रही है। बस फर्क इतना है कि पहले सीबीआई mayawati, akhileshyadav, मुलायम सिंह यादव, लालू यादव के पीछे लगता था, शिबू सोरेन के पीछे लगता था, अब ईडी दो ब्राह्मण नेताओं के पीछे लगा हुआ है, पी चिदम्बरम, राहुल गांधी। समय सब बदल रहा है। जंजीर बढ़ाकर साधो मुझे, हाँ दुर्योधन बांध मुझे। सोचिए यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष हैं ये, तो ओबीसी कम्युनिटी से आते हैं और किस तरह से उनको बैरिकेड किया गया। This picture of Delhi police entering the police headquarter, कोहराम मचा हुआ है। और ये देखिए अग्नि, अग्नि स्कीम को लेकर बिहार में बवाल, मुजफ्फरपुर में आगजनी और बक्सर में ट्रेनों को रोका गया, ट्रेन पर पथराव है। और ये सूर्य प्रताप सिंह ने कहा अग्निवीर नहीं उल्लू वीर कहिए, चार साल की नौकरी के बाद न पेंशन न मिलिट्री। आईएएस है सूर्य प्रताप सिंह रिटायर, उन्होंने लिखा है क्या आठ साल में दो करोड़ नौकरी प्रति साल के हिसाब से युवाओं या बेरोजगारों को मिली सोलह करोड़ नौकरियां। सोचिए S C S T O B C का बैकलॉग करोड़ों में है, वो भरना पड़ेगा। और स्वाति मिश्रा ने लिखा है किड्स 2000 के नोट में चिप है, चैनल वाले कहते थे। एडल्ट्स गाय के घी से यज्ञ करने पर ऑक्सीजन बनता है। लेजेंड्स दूध धतूरा और बेलपत्र रेडियोएक्टिव एलिमेंट को सोख लेते हैं। स्वाति मिश्रा को जेल में डालिए, हिंदू धर्म का अपमान है। टेम्परेरी फौजी का भी सुना है, बेरोजगारों को उल्लू बनाया साहब को बड़ा मजा आया। सूर्य प्रताप सिंह देश के सबसे झूठा प्रधानमंत्री modi है, ये मैं नहीं कह रहा हूं भैया, ये कह रहे हैं केसीआर जो तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं, जाके जेल में डालिए, अरेस्ट कीजिए। मैं वही कह रहा हूं जो पढ़ा पढ़ रहा हूं। आज सुबह मेरे ये देखिए दीपेंद्र हुड्डा जाट नेता मार्शल कॉम, इनको घेराबंदी कर दी गई है। देखते हैं कट्टर जाट, कट्टर हिंदू जाट अब क्या रिएक्शन करते हैं। एक रणविजय ने बड़ा आ, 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 बहनों की शादी, खुद की शादी, बच्चों की पढ़ाई, बूढ़े होते माँ बाप की देखभाल और अपना परिवार की सुरक्षित भविष्य। सेना में भर्ती होने वाले जवान सेठों के लड़के नहीं होते, किसान के बेटे होते हैं, उन पर बहुत जिम्मेदारियां होती हैं, वो अब चार साल के लिए भर्ती होगी। तो क्या बिना पढ़े सोचिए, राहुल गांधी एक एक पन्ना पढ़ के ईडी के यहाँ दस्तखत कर रहे हैं। अखबार कह रहे हैं कि राहुल गांधी दो घंटा तक एप्लीकेशन पढ़ते हैं। अरे भैया, पढ़ा लिखा आदमी है तो दस्तखत तो पढ़ने के बाद ही करेगा। राहुल गांधी शब्द भी बदलवा रहे हैं। एक खबर बताऊंगा तो आप हिल जाइएगा। फिलहाल जो ईडी के प्रमुख हैं मिश्रा जी, उनको एक्सटेंशन दिया गया है। अब सीबीआई और ईडी के जो पहले दो साल के लिए होते थे, अब पाँच साल के लिए होंगे, ये भी बताऊंगा। ये देखिए पूरी खबर बता रहा हूं, इसी में सब छुपा हुआ है, आप लोग समझदार हैं। राहुल गांधी की पेशी के बीच चर्चा में ईडी प्रमुख जानिए कौन है, संजय कुमार मिश्रा। ठीक से देखिएगा, अस्थाना जी दिल्ली पुलिस के कमिश्नर है, संजय कुमार मिश्रा जी हैं। टैलेंट तो मिश्रा जी लोगों में होता है भाई साहब। तो इसको बता दूं, यही राहुल गांधी के मामले में सुनवाई कर रहे हैं और इनको एक्सटेंशन दिया गया है। इससे पहले जो ईडी वाले एक हेड थे वो विधायक भी बन गए हैं कांग्रेस bjp के। तो चलिए, देश में दो करोड़ प्रति वर्ष यानी आठ वर्ष में सोलह करोड़ नौकरियां, लालू यादव ने सवाल पूछा है। और ये तमाम socialmedia पर आज की बड़ी खबर थी जो मैं आपको बता रहा था। और ईडी के प्रमुख हैं मिश्रा जी, तो दिल्ली पुलिस के प्रमुख है अस्थाना जी। मैं तो सिर्फ जानकारी दे रहा हूँ आपको। बहन जी का जो सरकारी आवास था वो मिला है अरुण मिश्रा को, मैं सिर्फ जानकारी दे रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट में एक भी जाट गुर्जर जज नहीं है, एक भी आदिवासी जज नहीं है, एक भी राजपूत जज नहीं है। बस जानकारी दे रहा हूँ आपको। ये सारी जानकारी आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसकी कीमत आपको जानकारी नहीं दूंगा तो मैं जानकारी रख के क्या करूंगा। तो ये तमाम जानकारियाँ थी जो आपके लिए ज़रूरी है। और लास्ट में कबीर भी बानी, कबीर की बानी में कोई भी लक्षण वैष्णव का नहीं मिलता। वे वेद विरोधी थे, वे अवतारवाद के विरोधी थे, वे मूर्ति पूजा के विरोधी थे, वे वर्णाश्रम के विरोधी थे, वे जपमाला के विरोधी थे, वे छापा तिलक के विरोधी थे। अर्थात जितने भी वैष्णव के लक्षण हैं वे सबके विरोधी थे। बावजूद इसके उनके आलोचकों ने उनका मूल्यांकन वैष्णव भक्त के रूप में किया है, जबकि वे श्रमण धारा के भगत थे। चित्रकार भी पीछे नहीं रहे, वे भी कबीर के गले में कंठी डाल दिए, उनके माथे पर वैष्णव का तिलक लगा दिए। तो इसलिए कहता हूँ कि एक लाइन अजय कबीर ने बड़ा अच्छा लिखा है, सच कहूँ तो मैं हर साल इस न, इस निष्कर्ष पर पहुँचता हूँ कि मेरे अंदर पिछले साल तक अल्पसंख्यक वर्ग के प्रति कई पूर्वाग्रह थे, यानी कुछ संघीपन बाकी था और अभी भी सभी संघी अब सभी पूर्वाग्रह से मुक्त नहीं हूँ। ये लाइन उनके लिए है जो S C S T O B C minority से हैं, जाट गुर्जर पटेल मराठा हैं, किसान जातियाँ हैं, जो हिंदू धर्म के तो हैं लेकिन उसके लाभार्थी नहीं हैं, जिनके पास दान पेटी की चाबी नहीं है, जिसके पास मंदिर के ट्रस्ट में जगह नहीं है, वो अगर मुसलमानों के प्रति पूर्वाग्रह रखते हैं तो उनसे निकलने में उनको पढ़ना लिखना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात है कि उससे सबसे ज़्यादा तेज़ी से शेड्यूल कास्ट निकल रहे हैं। ट्राइबल को निकलना होगा, ओबीसी को निकलना होगा, किसान जातियों को निकलना होगा, तभी ये बेहतर मुल्क बनेगा। नहीं तो ये जो पूर्वाग्रह है धर्म के नाम पर आपके अंदर, खासकर आप उस धर्म से हैं जिसके आप, जिसका आपको नुकसान हो रहा है, जिस धर्म के हिसाब से आप, आज मैं एक, एक, एक बाबा का सुन रहा था, वही तुलसीदास की लाइन, कि उस ब्राह्मण को पूजिए जिसमें हजारों अवगुण हों, लेकिन उस शूद्र अछूत को मत पूजिए जिसमें करोड़ों गुण हों। ये तुलसीदास की लाइन है और यही विचारधारा टोटल चल रही है। और आपको समझना है कि आपके हित में क्या है। पढ़ाई लिखाई, दवाई, रोजगार, बेरोजगारी मुद्दा आपके लिए है या हिंदू मुस्लिम, आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।